Good morning student. Today we will be revise chapter number three trigonometric functions. आज इसका सेकंड पार्ट है। आइए आज सीखते हैं इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते क्या है। दिया गया है इसमें in right angle triangle the possible ratios of the side is called trigonometric ratios. Means अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिया गया है, उनके साइड का रेशियो आपके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं। साइड का रेशियो कैसे? सपोज यहाँ पर ट्रायंगल ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल के बने जिसका एंगल भी 90 डिग्री है, ठीक है। अब यहाँ पर एंगल एक्स कंसीडर किया गया। अगर ये एंगल एक्स है तो इसके सामने वाली जो साइड होगी वो परपेंडिकुलर होगी साइड, और जिस पर ये एंगल एक्स लाई करता है वो हो जाता है इसका बेस, और 90 डिग्री के सामने वाली साइड होती है हाइपोटेनियस। अब इनके रेशियो में हमें एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस मिलता है। जैसे अगर हम यहाँ पर देखें परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का रेशियो निकालें तो ये होता है आपका sine x perpendicular upon hypotenuse, A B upon A C. उसी तरह अगर हम बेस और हाइपोटेनियस का रेशियो देखते हैं तो ये होता है कॉस एक्स, ठीक है। टेन एक्स क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। इस तरह हम यहाँ पर रेशियोज फाइंड आउट करेंगे। कुछ यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं। Sine square theta plus cos square theta equal one, cos square theta equal one minus sine square theta, one plus tan square theta sec square theta का होता है। तो यहाँ पर हम टेन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं sec square theta minus one, one plus cot square theta equal cosec square theta, ये इक्वल होता है आपका, यहाँ पर कॉट स्क्वायर थीटा जो है किसके इक्वल होगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा। मैं एक एक करके क्वाड्रेंट के बारे में बताऊंगा। आपको सामने ये दिया गया है फर्स्ट क्वाड्रेंट है और इसकी डिग्री है जीरो से लेकर 90 डिग्री, मीन्स जीरो से pi by two. First quadrant की क्या प्रॉपर्टी होती है? फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। अब सभी के सभी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पॉजिटिव का मतलब क्या है कि यहाँ पर जितने भी हैं साइन कॉस टेन, फिर उसका रेसिप्रोकल कॉसेक सेक और कॉट थीटा, वो सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं। और इसमें एक इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि अगर हम किसी भी एंगल को 90 डिग्री, मतलब अगर हम सीधे क्लियर, क्लियर कहें यहाँ पर 90 डिग्री और 270 डिग्री, मीन्स इस वाले एक्सिस पर ये, ये एक्सिस आपके 90 डिग्री और 270 डिग्री से कनेक्टेड है, तो इस एक्सिस को हम लेट कर लेते हैं, ये वाई एक्सिस है। वाई एक्सिस में हमेशा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होता है। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होने का मीनिंग क्या है? सपोज that हाँ, यहाँ पर देखो, अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होने का मतलब है कि अगर आप साइन 90 माइनस थीटा, ठीक है, अब 90 माइनस थीटा का मतलब है 90 में एक एंगल लेंगे जो, ठीक है, 90 में माइनस करने पर वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, क्योंकि 0 डिग्री से लेकर 90 डिग्री तक ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होते हैं। अब यहाँ पर इस वाले एंगल पर 90 डिग्री है और आपका कौन सा एक एंगल है, साइन 270 डिग्री, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर हम 90 डिग्री में जब भी हम बातें करेंगे तो यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होते हैं, साइन का कॉस थीटा हो जाता है, ठीक है, अगर वो कॉस में है तो क्या चेंज हो जाएगा, साइन में, ठीक है। यहाँ पर अगर 90 माइनस थीटा है तो ये 90 माइनस यहाँ रखेंगे तो साइन थीटा चेंज हो जाएगा। इसी तरह अगर टेन 90 माइनस थीटा है तो ये क्या हो जाएगा, कॉट थीटा। इसी तरह वो अगर सेक 90 माइनस थीटा है तो क्या हो जाता है, कॉसेक थीटा। इस तरह इनका जो है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होता है, ठीक है। अब ये तो है फर्स्ट क्वाड्रेंट। अब सेकंड क्वाड्रेंट कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, ये 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में। 90 से 180 डिग्री में ये सेकंड क्वाड्रेंट होता है। और सेकंड क्वाड्रेंट की क्या प्रॉपर्टी है, इसमें केवल साइन थीटा और उसके रेसिप्रोकल कॉसेक थीटा पॉजिटिव होंगे। अब ये मतलब है कैसे हमें पता चलेगा कौन सेकंड क्वाड्रेंट में जा रहा है कौन फर्स्ट क्वाड्रेंट में, एंगल को देखकर आप बता सकते हो। जैसे मैंने एंगल लिया है, सपोज करो मैंने आपसे पूछ लिया कि साइन 135 डिग्री बताओ। पहले तो आप इस एंगल को देखेंगे, ये एंगल 135 डिग्री है, तो आप देखोगे ये कहीं सेकंड क्वाड्रेंट में नहीं है। सेकंड क्वाड्रेंट का रेंज क्या है, 90 डिग्री से 180 डिग्री। अगर कोई एंगल 90 से 180 डिग्री के बीच में है तो वो सेकंड क्वाड्रेंट होगा, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और उसका रेसिप्रोकल कॉसेक पॉजिटिव होता है। अब साइन 135 डिग्री है तो मैं इसे लिख सकता हूँ साइन 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री, ठीक है। अब इसमें जो फॉर्मूला होता है इसमें, अब ये साइन है, ये इसमें साइन पॉजिटिव होगा, ये हो जाएगा आपका साइन 45 डिग्री, और साइन 45 डिग्री की वैल्यू वन बाई रूट टू, ठीक है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में जब भी एंगल था यहाँ पर मैंने बताया ये 90 डिग्री है तो उसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होंगे, लेकिन सेकंड क्वाड्रेंट में अगर एंगल आपका 180 डिग्री होगा तो उसमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज नहीं होंगे, बस उसमें प्लस और माइनस का डिफरेंस हो सकता है। प्लस और माइनस क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग ही हम रखते हैं। तो साइन 45 यहाँ पर वन बाई रूट टू। अब मैं देखो बेटा यहाँ पर 135 को 90 डिग्री के फॉर्म में बताऊंगा मैं।
Sine one thirty five degree. अब मैं इसे नाइन्टी डिग्री के फॉर्म में कैसे लिखूँगा, sine ninety degree plus forty five degree, ठीक है। अब देखो मैंने नाइन्टी के फॉर्म में लिखा, अब ये, ये भी सेकंड क्वाड्रेंट में, क्योंकि नाइन्टी में कुछ ऐड करोगे तो तुरंत वो सेकंड क्वाड्रेंट में एंटर होंगे। अब यहाँ पर साइन पॉजिटिव होगा, लेकिन नाइन्टी डिग्री में कैलकुलेट करने में क्या दिक्कत है, क्योंकि यहाँ पर ये आने पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज होंगे, साइन का कॉस बन गया, cos forty five degree, cos forty five degree की value one by root two. दोनों ही केस में ये आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है। तो इस तरह आपको इनको फॉर्मूलों के याद करना है, बस आपको ये ध्यान रखना है फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव है, सेकंड में क्या पॉजिटिव है, और बाकी तो इनसे बन ही जाएगा question. Sine ninety plus theta cos theta होता है, cos ninety plus theta minus sine theta हो जाएगा, tan ninety plus theta minus cot theta. इसी तरह sine one eighty minus theta, sine theta positive में होगा, cos one eighty minus theta, cos तो यहाँ नेगेटिव होगा, माइनस कॉस थीटा, ठीक है। इसी तरह सेकेंड क्वाड्रेंट में रखेंगे। अब है यहाँ पर थर्ड क्वाड्रेंट। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या खासियत है, इसमें एंगल का जो हम कैसे पहचानेंगे, एंगल 180 डिग्री से लेकर 270 डिग्री के बीच में होता है। अब देखिए यहाँ पर एंगल 180 से 270 के बीच में होता है, इसका मतलब है अगर हम साइन 180 डिग्री के फॉर्म में बातें करें तो साइन 180 प्लस थीटा, यहाँ पर माइनस साइन थीटा। अच्छा, इसका आइडेंटिफिकेशन क्या है, थर्ड क्वाड्रेंट में केवल टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, ठीक है, टेन और कॉट। अब इसी तरह यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट में केवल कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव होंगे, बस पहचानने वाली बातें हैं, ठीक है। अब मैं एक एक एग्जांपल थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट का बताऊंगा। अब जैसे मैंने एंगल लिया यहाँ पर साइन 210 डिग्री, ठीक है, मैंने ले लिया साइन 210 डिग्री, तो मैं 210 को लिखूँगा 180 डिग्री प्लस 30 डिग्री, ठीक। 210 डिग्री ये सेकंड क्वाड्रेंट नहीं है, थर्ड क्वाड्रेंट आपका होता है 180 से 270 के बीच में, ये थर्ड क्वाड्रेंट में। इसको देखते ही तुरंत आप क्या रखेंगे यहाँ पर माइनस, माइनस रख दिया, और साथ ही साथ ये 180 डिग्री है, मतलब इस एक्सिस पर कौन सी एक्सिस, ये आपकी एक्सिस जो मैं कह रहा हूँ यहाँ पर एक्स एक्सिस, इस पर अगर कोई भी एंगल आते हैं, जैसे 180 डिग्री लिया या 360 डिग्री में हम बातें करेंगे, वहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चेंज नहीं होंगे। तो देखो यहाँ पर ये हो गया 180 प्लस 30, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट को छोड़कर बाकी सब नेगेटिव, तो ये हो गया साइन 30 डिग्री। साइन 30 की वैल्यू होगी आपकी वन अपॉइंट टू, तो माइनस वन अपॉइंट टू, ठीक है। इसी तरह क्वेश्चन सॉल्व होंगे। और एक फोर्थ क्वाड्रेंट का एग्जाम्पल ले लेते हैं। फोर्थ क्वाड्रेंट में मैंने ले लिया सपोज करो कॉस Three hundred degree, three hundred degree पहले तो ये सेटिस्फाई कर लो कि थ्री हंड्रेड डिग्री कहाँ होगा, टू सेवेंटी से लेके थ्री सिक्सटी के बीच में, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो मैं लिख सकता हूँ cos three sixty degree minus sixty degree, three hundred को ही लिखा मैंने ऐसे, ठीक है। तो cos three sixty minus theta positive में आएगा क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव है, तो आएगा कॉस सिक्सटी डिग्री। कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन अपॉन टू। बहुत अच्छे। तो अब इस तरह क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। अब कैसे भी कितने भी बड़े क्वेश्चन क्यों ना आ जाए, इसी तरह हम सॉल्व करेंगे। थ्री पॉइंट टू के एक्सरसाइज में मैं आगे बताऊंगा कैसे क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट मैं प्रॉपर्टी आपको बताऊं, देखो यहाँ पर ध्यान से देखना, यहाँ पर ये एक लास्ट प्रॉपर्टी है। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट आपका, सेकंड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट। जब भी एंगल का मेजरमेंट होता है वो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन को कहते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, और इस डायरेक्शन को कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। जब भी हम मेजर करते हैं तो हमेशा पॉजिटिव होता है, और इस डायरेक्शन में क्लॉकवाइज में नेगेटिव साइन आ जाता है। जैसे अगर मैंने आपसे कहा sine minus forty five degree, ठीक है, अगर आपको पता नहीं है माइनस का यहाँ पर मीनिंग क्या है, माइनस का मतलब है अब एंगल का मेजरमेंट, अ, क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज जस्ट उसके उल्टे एंटी क्लॉक के, ठीक है। लेकिन क्लॉकवाइज डायरेक्शन हमेशा ये फोर्थ क्वाड्रेंट में पहले एंटर करता है। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक पॉजिटिव होता है और बाकी सब नेगेटिव। तो पहले इसका सोल्यूशन कैसे करते हैं, साइन माइनस फोर्टी फाइव है तो साइन, अब यहाँ पर केवल कॉस और सेक पॉजिटिव है तो साइन आ जाता है ये negative minus sine forty five degree और ये हो जाता है minus one by root two. तो इनके जो फॉर्मूले हैं यहाँ पर, क्या फॉर्मूला है, साइन माइनस थीटा, ये होगा minus sine theta, cos minus theta ये पॉजिटिव होगा, cos theta tan minus theta ये होता है माइनस टेन थीटा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट टाइम आपको three point two total question मैं बताऊंगा।